आज शास्किय प्रवक्ता मदन कौशिक ने बताया कि कल एक कैबिनेट मंत्री की कोरोना पॉज रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी जिसके बाद मुखे मंत्री ने एहतियात के तौर पर हूम कॉरंटीन में रहने का नेने ले लिया था उन्होंने पताया कि आज हम सभी मंत्रियों ने जो कैबिनेट पैठक में शामिल हुए थे हूम कॉरंटीन में रहने का नेने लिया है उन्होंने कहा कि केंद्र की गाइडलाइन का पालन करते हुए शासन से जो भी निर्देश प्राप्त होंगे उसका पालन किया जाएगा जिस परकार की भारा सरकार की गाइडलाइन होगी जिस परकार का उताखन सरकार के शासन की गाइडलाइन होगी उनके अनुसार हम उसके बाद उसका जो भी नेड़ने होगा उसको फोलो करेंगे आज अपने आपको हमने कुरंटीन किया हुआ है लेकिन अभी तक संभवत नेड़ने नहीं आया है जो नेड़ने परसासन काएगा उसका हम अक्सर से पालन करेंगे वही कोरोनेशन अस्पतल की मुख्या दिक्षक डॉक्टर भागीरती जंगपांगी ने बताया कि एक कैबिनेट मंत्रे के स्वास्त परिक्षन के लिए गई डॉक्टरों की टीम को भी होम कॉरंटीन किया जा रहा है उन्होंने कहा कि रूटीन चेक अप के लिए स्वास्त विभाग की टीम कैबिनेट मंत्रियों का स्वास्त परिक्षन करती है इस दौरान कैबिनेट मंत्रे के कुरोना पॉजटिव होने के जानकारी नहीं थी पांच लोगों के टीम उनके आवास पर गई थी इसलिए सावधाने के तौर पर सभी को होम क्वारंटीन करने के आदेश जारी कर दिये गए हैं साथ ही सभी का सेंपल भी लिया जा रहा है मंत्री जी ने बुलाया था उनको यह डॉक्टर को और दो फार्मेसिस्टे और सास्त परिक्षन के लिए तो उसमें पता ही था कि यह नेगेटिम पॉस्टिव है तो हमने अभी लेटर बनाया उनको कॉरिंटीन करेंगे हम होम कॉरिंटीन फॉर्टीन डेज पर उनके सैंपल भी विजवाएंगे कल तीन डॉक्टर्स थे और दो फार्मेसिस्टेग वार्ड बोई पांस्टों के टीम गए थी अपनी गारी में, सरकारी गारी में राज्य सरकार ने कोविड गाइंटिन के चलते रैट औरेंज और ग्रीन जोन की एक पार फिर से समीक्षा की है अब ननिताल औरेंज जोन से रैट जोन में आ गया है वहीं उदमसी नगर सैंपलिंग संक्रमंट दर और एक्टिव केस में सुधार करके औरेंज जोन से क्रीन जोन में आ गया है राज्य के बागी सभी 11 जिले अभी भी औरेंज जोन में ही है मुखे सचिव उत्पल कुमार सिंग की तरफ से जारी जोनिंग आदेश में कहा गया है कि रविवार को दो बजे तक जारी कोरोना संक्रमंट के आंकडों के अनुसार जिलों का विश्लेशन किया गया मुखे सचिव ने बताया कि रेड जोन के जिले में व्यावसाई कतिविधिया सुबह साथ बजे से शाम चार बजे तक ही संचालित की जाएंगी जिले से बाहर जाने के लिए पास अनिवार होगा रेलवे स्टेशन और हवाई अड़े से यात्रियों को लाने और ले जाने के अतिरिक्त सारवजनिक परिवहन प्रतिबंदित रहेंगे बाकी के ओरेंज और ग्रीन जोन में कतिविधिया पहले की तरह ही संचालित रहेंगी